स्वर्ग से सुंदर सपनों से प्यारा होता है परिवार।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, देखिए मैं यहाँ पे सुबह सुबह नहा धोवा के आज पूजा कर रही हूँ। तो मैं सोची कि साथ साथ वीडियो भी चालू कर दे रही हूँ, ब्लॉग भी चालू कर दे रही हूँ। क्या है दोस्तों कि हमारे हस्बैंड जी को कहीं निकलना है, तो इस चलते मैं आज जल्दी सारा काम ख़त्म करके मैं पूजा यहाँ पे सुबह सुबह करने लगी, क्योंकि कहा जाता है कि घर से अगर निकले कोई तो झाड़ू पोछा नहीं किया जाता है, ना ही तो नहाया जाता है। अगर लंबी टूर पे निकले तो बिल्कुल मतलब नहीं नहाया जाता है दोस्तों। मतलब हमारे यहाँ पूर्वजों का यही मानना है, तो बस वही पूर्वजों का लेकर चल रही हूँ दोस्तों। तो फिर उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ हमारे हस्बैंड जी जाने भी लगे। देखिए मतलब कुछ ज़्यादा ही लंबा ही टूर, उतना कम भी टूर नहीं था। यहाँ भगवान जी को प्रणाम करके यहाँ पे देखिए निकल चुके हैं हमारे हस्बैंड जी। तो मतलब मैं थोड़ा सा वीडियो शूट की थी, तो चलिए फिर मैं मिलती हूँ आप लोग से बाद में। देखिए निकल गए हमारे। Hello friend, welcome my YouTube channel. आप सभी के चैनल pratibha sharma, pratibha sharma के चैनल में आप सभी को फिर से एक बार स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आप सभी कैसे हो? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे दोस्तों, और अच्छा रहना भी चाहिए। और आज तो बिल्कुल नहीं अच्छा लग रहा है हमको दोस्तों, क्योंकि आज हमारे हस्बैंड जी चले गए हैं और इतने दिन के बाद गए हैं तो बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि ना दिन रह गए, दो माह से बेसी रह गए दोस्तों, तो गए हैं तो बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। और क्या, और क्या है ना दोस्तों कि मतलब कुछ दिन तो मैनेज करना पड़ता है, अच्छा नहीं लगता है, उसके बाद रहते रहते अच्छा लगने लगता है। बच्चे लोग भी स्कूल चल गए हैं तो और एकदम बेकार लग रहा है दोस्तों, बिल्कुल नहीं अच्छा लग रहा है। देखिए बच्चे लोग स्कूल से आते हैं तो फिर उसके बाद तुम लोग ट्यूशन ही चल जाएंगे, और मतलब उन लोग को तो टाइम का उन लोगों को तो टाइम ही नहीं मिलती है। मेरे पास रहने भी बिल्कुल अकेले अकेले हैं, बिल्कुल नहीं मन लग रहा है दोस्तों। और देखिए मतलब ऐसे तो हमारे हस्बैंड जी ज़्यादा दूर नहीं गए हैं इस बार, आ जाएंगे जल्दी ही, दस पंद्रह दिन में आते हैं, एक माह में आते हैं। देखिए पता नहीं कैसे तो धूप कहा नहीं जा सकता है कितना दिन में आते हैं, मतलब काम हो जाएगा उनका, कुछ काम के लिए गए हैं, काम हो जाएगा तो फिर आ जाएंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों बने रहिए इसी तरह हमारे वीडियो पर। अगर हमारा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। अगर हमारे चैनल पर फर्स्ट बार आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटा जरूर प्रेस कीजिए, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ तो आपके पास सबसे फर्स्ट नोटिफिकेशन पहुंच जाए दोस्तों। कभी भी आते हैं तो थोड़ा सा दो चार मिनट देख के ही स्किप किया कीजिए, नहीं तो इम्प्रेशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है दोस्तों। तो चलिए बने रहिए इसी तरह वीडियो पर। देखिए क्या क्या आज मैं शेयर कर पाती हूँ।
मैं तो मतलब बताई कि आज बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। देखिए कैसे मेरा थोड़ा सा आदत बनाते बनाते फिर बनेगा। दो चार दिन तो हमको ऐसा ही लगेगा, बिल्कुल मन नहीं लगेगा। अब देखिए कब तक आते हैं। बाद दोस्तों मैं नहाई थी तो बाल भी नहीं झाड़ी थी तो मैं सोची कि चलो बाल झाड़ ले रही हूँ। तो मैं यहाँ पे आज रूम ही में बाल झाड़ने लगी हूँ दोस्तों। ऐसे तो बाल पता नहीं का है तो बहुत ज़्यादा गिर रहा है, लेकिन फिर भी मैं रूम में ही झाड़ने लगी कि चलो एक जगह झाड़ के मैं बाल को चीर के मैं उठा के बीग दूँगी। और जिस दिन थोड़ा सा बाल अगर धोए तो उस दिन तो ज़्यादा गिरता ही है। तो देखिए मैं जितना बाल था मैं घिस घिस के इसीलिए निकाल दे रही हूँ ताकि खाना वाना में पड़ने का बहुत ज़्यादा डर लगता है दोस्तों, इसीलिए तो मैं एनी टाइम मतलब मोड़ के रखती हूँ, क्लेचर लगा के रखती हूँ। देखिए दोस्तों मेरे बच्चे लोग आ गए हैं दोनों, मैं जा रही हूँ ट्यूशन छोड़ने दोनों का। तो चलिए ट्यूशन से छोड़ती हूँ तो आती हूँ, मिलती हूँ, चलिए दिखाती हूँ थोड़ा बहुत रास्ता कैसी। तो देखिए दोस्तों हम लोग चल दिए हैं ट्यूशन पहुँचाने बाबू लोग को। मैं आ रही हूँ पहुँचा के, तो फिर मैं मिलती हूँ आप लोग से। बने रहिए इसी तरह वीडियो पे दोस्तों। ज़्यादा दूर नहीं है, बस पास ही में है, यहीं पे नज़दीक है, ज़्यादा दूर नहीं है। शाम के ही सीन है दोस्तों। मैं यहाँ पे एप्पल काट रही थी, बाबू लोग को खाना था इस चलते, तो अब बाबू इधर होमवर्क भी बना रहा था। और उसके बाद फिर दोस्तों आ गई हमारी सिस्टर, मामा की लड़की छोटी वाली। तो यहाँ पे देखिए इन लोग मतलब मैं सुना सुना बैठी थी तो इन लोग हमारा मत, मन मतलब बहलाने के लिए हमको उदास इन लोग देखे। तो यहाँ पे देखिए कौन सा पता नहीं कौन सा गेम इन लोग ले आए हैं खेलने के लिए, व्यापार कहा जाता है इसको दोस्तों, हमको भी भिड़ा दिए हैं इसको खेलने के लिए। और हाँ दोस्तों एक चीज़ तो हमको इसमें अच्छा लगा कि इससे क्या है कि बच्चे लोग को ज्ञान मिलता है, मतलब five hundred, ten hundred, ten thousand, one thousand, सारा चीज़ इससे छोटा बच्चा को सीखने को मिल रहा था। और सबसे बड़ी बात में है कि इसमें हिंदी और इंग्लिश में दोनों शब्द लिखा हुआ था, पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के तो फिर व्यापार जो जीत रहा था उसको देना था। तो हमारे बच अच्छा लगा ये खेल हमको कि इससे बच्चे लोग को ज्ञान मिल रहा है और कुछ नहीं है तो अगर आप भी ये घर में ला सकते हैं अपने बच्चे लोग को खेलने के लिए। लीडो से भी बहुत अच्छा चीज़ है दोस्तों। इसमें सबसे बड़ी बात है कि बच्चे लोग का रिवाइज हो रहा है पढ़ाई में भी, और मैथ और इंग्लिश हिंदी तीनों विषय में इसमें रिवाइज हो रहा है। तो हमको बहुत अच्छा ये खेल लगा। तो हमको भी यहाँ पे इन लोग मन लगा रहे थे दोस्तों। फिर खेलते खेलते दोस्तों एकाएक हमारे हस्बैंड जी का फ़ोन भी आ गया था कि मैं पहुँचने वाला हूँ, खाना बना के रखना। मैं तो शांत ही थी कि चलो आज खाना उतना नहीं बनाऊँगी, थोड़ा बहुत बनाऊँगी, लेकिन हमारे हस्बैंड जी को आना नहीं था। लेकिन फिर पता नहीं शायद कुछ काम वगैरह नहीं हुआ उनका, इस चलते नहीं रुके कि वहाँ पे गए नहीं, उतना पता भी नहीं है हमको। मैं दूसरी वीडियो में बताऊँगी दोस्तों। तो फिर मैं ये मतलब सोची कि चलो ठीक ही हुआ, आज बिल्कुल मन नहीं लग रहा था हमको। और मतलब हस्बैंड जी का जस्ट फ़ोन ही आ गया कि मैं आ रहा हूँ। और भी मतलब पहुँचने वाला थे, तब फ़ोन किए कि मतलब मैं पहुँचने वाला हूँ, खाना बना देना। तो फिर चलिए दोस्तों, अब मैं यहाँ से उठूँगी और खाना बनाने जाऊँगी। तो फिर मैं दिखाती हूँ आप लोगों को कौन जीता कौन हारा, उसके बाद मैं खाना।
देखिए दोस्तों फाइनली आर्या शर्मा जीत गया है। हम लोग सबको हरा दिया। आर्या शर्मा फाइनली आर्या शर्मा की जीत हो गई।
मामा सेकंड आ गए।
और
और मौसी थर्ड।
तो अब बाय बाय दोस्तों, मैं मिलती हूँ अगले दिन। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगी और जा रही हूँ मैं खाना बना।